Hello everyone, welcome to DSGuruji. आज बहुत ही बढ़िया भर्ती मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। ये रिक्वायरमेंट है BSNL के अंदर, BSNL भारत संचार निगम लिमिटेड के अंदर। स्टार्ट डेट है आपके रजिस्ट्रेशन की छब्बीस बारह दो हज़ार अट्ठारह, लास्ट डेट आप देख सकते हैं छब्बीस एक दो हज़ार उन्नीस, यानी कि छब्बीस जनवरी का दिन गणतंत्रता दिवस, वहाँ तक आप भर सकते हैं। अभी फॉर्म भरना स्टार्ट नहीं हुआ है। ऑनलाइन असेसमेंट प्रोसेस आपका स्टार्ट हो जाएगा सत्रह तीन दो हज़ार उन्नीस से। टाइम भी है आपको तैयारी करने का, ठीक है। टोटल पोस्टों की बात करें तो मैं बता दूं तीन सौ पोस्टें यहाँ पर हैं। पोस्ट का नाम क्या है? Telecom Operations के लिए ये पोस्टें हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताऊं कि BSNL के ऑफिस हर एक डिस्ट्रिक्ट में होते हैं, हर एक जगह पे होते हैं, कई जगह पे दो दो भी होते हैं। जैसे अपने राजस्थान में जयपुर में दो ऑफिस हैं। तो इसी प्रकार से अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है, तो आपकी कहीं भी जॉब लग सकती है पूरे इंडिया में कहीं भी। लेकिन आप जहां ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं वहाँ वैकेंसीज खाली होना चाहिए। अब मैं आपको बता देता हूँ ये पीडीएफ आपको कहाँ से मिलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, सारी जानकारी है। भारत संचार निगम लिमिटेड ऑनलाइन माध्यम से आपका होगा असेसमेंट। तीन सौ पदों की संख्या दी हुई है, लेकिन इसमें भी एक पेज है, वो उसको आप जानेंगे हम किस प्रकार से तीन सौ पदों की संख्या इफेक्ट करेगी। आवेदन की शुरुआत बता दिया मैंने पहले आपको, आवेदन कैसे करना है ये भी बता देंगे। मैक्सिमम एज आपकी तीस वर्ष होना चाहिए। और ये देख लीजिए, बीटेक, बीई और एमबीए, एमटेक की डिग्री होना चाहिए। अगर ये डिग्री आपके पास नहीं है तो आप इस वीडियो को यहीं बंद कर दीजिए, ये वीडियो आपको काम का नहीं होगा। पैसे BSNL में बहुत अच्छे मिलते हैं, चौबीस सौ यानी कि पच्चीस सौ से तो पच्चीस हज़ार से तो स्टार्ट है और पचास हज़ार तक यहाँ पे दे रखा है। तो इसके बीच में ये लाई करती है और जिस प्रकार से ग्रेड पे आपका पे कमीशन लगता है उस प्रकार से बढ़ती रहती है। ऐसा नहीं है कि पचास हज़ार से ऊपर नहीं जाएगी या चौबीस हज़ार ही मिलेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। अधिकांशतः देखा गया है कि जिस प्रकार से मैक्सिमम सैलरी बताई हुई है उतनी ही सैलरी एक दो साल में कवर हो जाती है, क्योंकि सेंट्रल की जॉब है। आपको पता होगा सेंट्रल किस प्रकार से इंक्रीमेंट देता है और किस प्रकार से उनकी जॉब की जो है सुविधाएं हैं वो रेफरेंस करती है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप पहुँच जाएंगे इस पीडीएफ पर। डाउनलोड कर लीजिएगा, साइट पे चले जाइएगा और BSNL को भी विजिट करते रहिएगा, उसमें भी जानकारी आपको मिलेगी। सबसे पहले मैं बता दूँ तीन सौ पोस्ट हैं, लेकिन इसमें यहाँ लिखा हुआ है कि one fifty post will be filled up from open market, यानी बाहरी तरीके से भरी जाएगी। और इसको भरने के लिए क्या करना होगा कैंडिडेट्स को, यह नक्शा अनुलग्नक ए में दिया हुआ है, किस प्रकार से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सारी चीज़ें डिटेल में यहाँ पे दी हुई है। अब मैं आपको बता दूं, ओसी के लिए 76 पोस्ट हैं, एससी के लिए 23 पोस्ट हैं, एसटी के लिए 11 हैं, ओबीसी के लिए 40 हैं, टोटल 150 है। ध्यान से सुनिएगा, ये किस प्रकार से भरना है और किस प्रकार से इसका एग्जाम होगा। टोटल तीन यहाँ पर अनुलग्नक दिए हुए हैं, उन तीनों का क्राइटेरिया आप फुलफिल करते हो तभी ये पोस्ट आप भर सकते हो। सबसे बढ़िया बात यह है, ये टेक्निकल पोस्ट है और ये ट्रेनिंग के लिए टेक्निकल पोस्ट है, ताकि आपको सिखाया भी जाएगा वहाँ पर जाने के बाद, और बढ़िया ये जॉब हो सकती है अगर आप इसके लिए अप्लाई करते हैं तो।
पीडब्ल्यूडी के लिए तीन पोस्टें यहाँ पे दी हुई है। अब यहाँ पर जो बताया गया है वो आप देख सकते हैं, ये तो खैर अलग चीज़ है। एक तो सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं, ये ऑनलाइन असेसमेंट आपका होगा, उसके माध्यम से आप इसमें लिए जाएंगे, ठीक है, इन पोस्टों के लिए जो पोस्टें यहाँ पे दे रखी है। अब ऑनलाइन असेसमेंट में क्या होगा, क्या क्या चीज़ें आएगी, सब बला बला यहाँ पर सब दिया हुआ है। पे स्केल के बारे में मैंने पहले आपको बता दिया, प्री रिवाइज्ड है ये, और सब कुछ चीज़ें यहाँ पे एच आर है, पे सब मिलता है, वो मेडिकल बेनिफिट हो तो लिखने की जरूरत नहीं है, प्राइवेट में मिलता है आजकल वो तो। Selection for a particular circle और सर्विस लाइबिलिटी किस प्रकार से ये होगा, और एलिजिबिलिटी के बारे में बात करते हैं, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एलिजिबिलिटी आप नेशनलिटी आपकी जो है इंडियंस होना चाहिए, उसके अलावा आप कहीं के भी हो नहीं भर सकते। और उसके बाद ये जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, इसके लिए डिटेल में इन्होंने अनुलग्न एक, अनुलग्न दो और अनुलग्न तीन दिए हुए हैं, जो एंड ही एंड में है उनके बारे में अपन डिटेल में जानकारी लेंगे, क्योंकि यहाँ बहुत सारी डिटेलिंग इन्होंने दी हुई है, ये देख लीजिए। तो सारी चीज़ें पहले अपन आते हैं मेन चीज़ पे, जहाँ पे अपन अभी थे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे। तो अपन यहाँ थे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अपना ख़त्म हो गया था। उसके बाद अपन आते हैं एज, तीस साल होना चाहिए, पहले बता दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देख लीजिए यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आप देखिएगा, the candidate shall have to undergo an assessment process, वो होगा ऑनलाइन। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें आपकी जांची जाएगी, पूरा सिलेबस यहाँ पे दिया हुआ है, मैनेजमेंट एप्टीट्यूड और टेक्निकल नॉलेज आपकी क्या है, ऑल सेक्शंस में किस प्रकार से आप ऑनलाइन असेसमेंट प्रोसेस आपका होगा, उसमें किस प्रकार से आप स्कोर करते हैं, तो उसी के बेस पे आपको यहाँ पर लिया जाएगा, देख लीजिएगा। और शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा कैंडिडेट को इस प्रोसेस के माध्यम से, फिर क्वालिफाई किया जाएगा, फिर मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, वो सब जैसा सब में होता है। सीधी सीधी बात करें अपन तो ये होगा assessment process online 75%, group discussion भी आपका होगा, उसमें 12% यानी साढ़ा साढ़े बारह परसेंट जो है वो आपका मेजर करेगा, और इंटरव्यू भी साढ़े बारह परसेंट आपका मेजर करेगा। ये तीनों में जब नंबर आएंगे तो आपको फाइनली मेरिट लिस्ट तैयार कर दी जाएगी। अब यहाँ पर आपके पास क्या क्या आएगा, स्कीम क्या होगी, वो स्कीम ये होगी, मैनेजमेंट एंड एप्टीट्यूड के 150 मार्क्स हैं, और एबिलिटी जो होती है आपके कंजुगेटिव उसके 150 मार्क्स हैं, और टेक्निकल नॉलेज के 150 मार्क्स हैं, मतलब तीनों बराबर कर दिए उन्होंने। और आपके पास तीन घंटे का समय है, 10 बजे से लेकर के 1 बजे तक का। मिनिमम क्वालिफिकेशन क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड जो है आपका यहाँ पे दिया हुआ है, thirty six percent for O B C, forty percent for general और thirty three percent for S T S C. इससे कम नंबर आते हैं तो आप लिए ही नहीं जाएंगे, भले पोस्टें खाली रह जाए। और बाकी जैसे मान लीजिए कोई अलग होते हैं, विकलांग होते हैं, प्रतिज्ञा होती है, तलाकशुदा होती है कोई महिला, इस प्रकार से, तो उसके लिए अलग क्राइटेरिया होता है, उसको अलग आरक्षण होता है, तो उसको ले लिया जा सकता है, ठीक है।
और प्रोबेशन कम ट्रेनिंग बॉन्ड ये आपका बावन वीक का होगा। बावन वीक तक आपको जो है एज ए ट्रेनी रखा जाएगा, मतलब आपको सिखाया जाएगा। हालांकि हर एक इंस्टीट्यूशन में ऐसा होता है, पहले प्रोबेशन रखा जाता है या इसको यहाँ पे जो टेक्निकल जो जॉब होती है उसमें ट्रेनिंग कह दिया जाता है ताकि उसको सिखाया जा सके। कोई दिक्कत नहीं है, आपकी जो सैलरी काउंट होगी वो वहीं से होती है और आपका एक्सपीरियंस भी वहीं से काउंट होता है, बस आपको एज ए ट्रेनी रखा जाता है। आपका यहाँ पे दिया हुआ है कि इस प्रकार से एग्जामिनेशन सेंटर आप चूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अनुलग्नक सी में ये सब कुछ दिखाया हुआ है। अब सीधे सीधे मैं बात करूँ तो इस वेबसाइट पे जा सकते हैं आप और और भी जानकारी ले सकते हैं। अब यहाँ पर ट्रैवलिंग अलायंस के बारे में दिया हुआ है, सब दिया है, सब मिलता है, इसमें कोई वो नहीं है। आप कहीं अगर मूव भी करते हैं, क्योंकि BSNL में अगर आप काम करते हैं तो इस चीज़ें आपको करनी पड़ेगी। अब मेन चीज़ पे आते हैं अपन, जो यहाँ पर क्राइटेरिया में दी हुई है। देखो अनुलग्नक ए क्या कहता है। अनुलग्न ए ये कहता है bachelor of engineering, bachelor of technology यानी BE and BTech degree और equivalent engineering degree in telecommunication, electronics, computer and IT and electrical. ध्यान से सुन लेना, टेलीकम्युनिकेशन में डिग्री है चलेगा, इलेक्ट्रॉनिक्स में है चलेगा, कंप्यूटर में है चलेगा, आईटी में है चलेगा, अगर इलेक्ट्रिकल में भी है तो भी चलेगा, मैकेनिकल का नहीं चलेगा, सिविल का नहीं चलेगा, ठीक है, ध्यान रख लेगा। मिनिमम साठ परसेंट होना चाहिए जनरल वालों के लिए, सबके होते हैं वैसे बीटेक में साठ परसेंट, तो पचपन percent S T S C candidate के लिए होना चाहिए। और यहाँ पर देख लीजिएगा, regularly fulfil time basis on the last date of application. कुल मिला के डिग्री पूरी होनी चाहिए आपकी, अगर बैक होगा तो नहीं चलेगा। अनुलग्न बी क्या कहता है, ये कहता है scheme of examination and syllabus for assessment process, online जो आपका होगा। तो ये देख लीजिए, मैनेजमेंट एप्टीट्यूड में आपको जनरल मैनेजमेंट आता है, मार्केटिंग आती है, अकाउंटिंग आती है, फाइनेंस आता है, इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप कोई दिक्कत नहीं है, टेलीकॉम की नॉलेज भी थोड़ी बहुत पूछ ली जाएगी, करंट इवेंट के बारे में थोड़ा बहुत पूछा जा सकता है जो कि जनरल हर एग्जाम में आता है। ये थोड़ा आपका डिफरेंस होगा। यहाँ पे आपको क्वांटिटेटिव एबिलिटी और डाटा सफिशिएंसी होगा, रीजनिंग भी आपके आएगी, और वर्बल एलिजिबिलिटी जो होती है वो आपके यहाँ पर आएगी। और ये सबसे अच्छा आपके लिए हो सकता है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो अभी अपेयरिंग हो गए या अभी जस्ट डिग्री की है तो उनको सब कुछ तैयार होगा उनका, जिसमें कंट्रोल सिस्टम बहुत भारी सब्जेक्ट ये होता है अपना, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स का भी अच्छा खासा पार्ट होता है, ईजी पड़ता है, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स के भी सर्किट कैपेसिटर्स वगैरह आ सकते हैं, और नेटवर्क थ्योरी पूरा कर लेना सी सी एन ए में जो पूरा पूछा जाता है। सिग्नल एंड सिस्टम में बहुत हार्ड पड़ने वाला है तो इसको भी तैयारी करें। बेसिकली ये है कि न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे नेटवर्क थ्योरी से और सिग्नल एंड सिस्टम से।
जहाँ पे आपको सी I D R value देकर के पूछा जा सकता है कि इसका जो है सबनेट मास्क क्या होगा, या सबनेट मास्क देकर पूछा जा सकता है कि इसका जो है I P address किस प्रकार से फॉर्म होगा सबनेट मास्क से, और I P six I P four में अंतर पूछा जा सकता है। और कंप्यूटर इंजीनियरिंग में भी बहुत सारे डीप की चीज़ें पूछी जा सकती है, एस क्यू एल वगैरह इनकी। माइक्रोवेव इंजीनियरिंग में वेवगाइड टाइप के क्वेश्चन बनेंगे जो कोई खास नहीं है, आप उनको कर सकते हैं। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में सिंपल जो ई डी सी के क्वेश्चन होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड सर्किट के, वो क्वेश्चन आपके आएंगे। ये मैं इतने कॉन्फिडेंस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा हुआ है इसका पेपर पहले भी, मुझे पता है इसमें क्या क्या पूछा जाता है। फिजिकल इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड आईसीज में से वही सिंपल ये एक ही चीज़ है, तेरह नंबर का पॉइंट और तीस दूसरे नंबर का पॉइंट, इनमें से एक को आप कर लीजिए, दोनों तैयार हो जाएंगे। तो ये आपका ही रहेगा। अब यहाँ मैं आपका सेंटर बता देता हूँ कहाँ सेंटर आएगा। अगर आप राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो आपका सेंटर जयपुर में आएगा, उड़ीसा से हैं भुवनेश्वर में आएगा, कोलकाता टेलीकॉम डिस्ट्रिक्ट से हैं तो कोलकाता में आएगा, केरला से तो तिरुवनंतपुरम में आएगा। आप देख सकते हैं, पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और भी कई सारी जानकारियाँ हैं इसमें, उसको भी आप डिटेल में पढ़ सकते हैं, क्योंकि समय की कमी है इसलिए इस वीडियो को यहीं विराम दे रहा हूँ मैं। और भी कोई जानकारी लेनी हो कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें बताएं, बुरा लगा हो तो भी हमें बताएं, ताकि हम इसमें कुछ सुधार कर सकें। फिलहाल के लिए धन्यवाद, बना रहिए DSGuruji के साथ। Thank you.
हमारे द्वारा दिए गए किसी भी कंटेंट का पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो जैसे मान लीजिए ये करंट अफेयर है जो हमने अभी डाला है, इसका पीडीएफ आपको लेना है तो आपको करना कुछ नहीं है। जैसे यहाँ पे तीन टैब आपको दिख रहे हैं, एक व्हाट्सअप है, एक फेसबुक है, एक ट्विटर है। इसके अलावा पीडीएफ का ये बटन है, जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे, जैसे मैंने अभी क्लिक किया है, एक टैब खुलेगा, उसमें पीडीएफ बन रहा है। और ये पीडीएफ जो होगा, पहले जैसा पीडीएफ नहीं होगा कि पूरा स्नैपशॉट आ गया वो आ गया, जो मेन मेन चीजें हैं जो आपको चाहिए होती है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं।